सात्यों नमस्कार आज हम बात करेंगे वह फ्लाइट से रिलेटेड क्योंकि यह टोपिक इपोर्टेंट रहने वाला है आपको आपने सुना होगा भी गोवर्मिंट ने भी काफी सारी फ्लाइटों में छूड़ दिये 870 के करीब इंडियन गोवर्मिंट ने भी चूड़ दिये जिसको चार्टर फ्लाइट भी आप बोल सकते हैं इसको देखते भी बहुत सारी जो प्लेन से रिलेटेड है एरक्राप्ट हैं उन्होंने क्या किया कि बुकिंग स्टार्ट कर दी है जियां सात्यों एक जुलाई से बुकिंग स अलाइन बुकिंग टिक्टों की की थी मार्च में भी की थी उससे पहले फर्वरी में भी की थी बहुत सारी दुनिया ने टिगट बुक करवा ली थी लेकिन हुआ क्या उनका आगे हम बढ़ने से पहले चाहूंगा वीडियो पहली बार देखने चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें ताकि वीडियोट समय पर आपको मिलते रहे फेस्बुक पेच वाले पेच को फोलो कर ले ताकि आपको इंक्वारी सही मिलते रहे विदे से समन्दित तो भाई आपन बात कर लेते हैं देखिए अभी इंडिगों ने टिकट स्टार्ट की आपने सुन तोड करके 15-20 आर का टिकट का आप जुगाड करोगे और वो टिकट बुक करके आप बैठ जाओगे और कल को पता लगे टिकट कैंसिल हो गई या गोर्मिन ने इजाज़त नहीं दी या फिर उड नहीं पा रही है बहुत सारी रिजन हो जाते हैं क्यों बाई करोना है देख बाद उनको मिल जाएगा और वो टिकट बुक करके दूसरी टिकट के पैसे देके भी इंडिया आ सकते हैं या इंडिया से बार जा सकते हैं लेकिन गरीब लोगों का क्या होगा जो जोड तोड करके 2-3 रुपे सेकड़ा में उठा के टिकट का पैसा का जुगाड करने पता कर लेना ऐसे option भी आपने सुने होंगे तो भाई देखिए एक सोट में मेरा मोटो यह यह कहनेगा कि जब तक government की guideline जारी नहीं हो जाए और international flightों का खुल के openly नहीं हो जाए तो भाई यह गुप चुप टिकट booking करने वाला जो system है ना इससे थोड़ा सा बच ले नहीं बचोग तो नुक्षान आपको उठाना पड़ेगा वो पैसा तो जाएगा दूसरा पैसा टिकट के लिए फिर आपको देना पड़ सकता है तो मेरी बात आपको समझ में आ गई हो कि कोई भी आपको company offer दें कोई भी airlines offer दें इतना पैसा की छूट मिल रही है यह मिल रही है पता लगे तो जब तक government की सो परतिस्थ guideline नहीं आजे भाई ticket book मत करवाना चे आपको कोई agent कुछ भी बोले चे आपको travel agency कुछ भी बोले चे कितना भी आपको लालस दिया जाए अगर करवा होगे तो आपका पैसा फंस सकता है कहने का मतलब मेरा यह है अलांकि government ने 870 के flight start करी है तो बह दें नहीं क्योंकि हार जब कमान से तीर निकल जाता है वापस नहीं आता समझ कहें बात को तो फिर घूढ़ना पढ़ता है को उसमें टैम लग जाता है समझे मेरे बात को बस आज का वीडियो यह था वीडियो अशाल लगे like करें शेर करें चैनल सबस्क्राइब करने के आपको मिलती रहे जहिंद वंदे माद